नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel fact master पर। दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। उनहत्तर हज़ार shikshak bharti की बात करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले बात करते हैं, शिक्षा मित्रों ने सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जेंसी जो है दाखिल की है, एक डायरेक्शन पिटिशन लेकर वो गए हैं और उनका उसमें जो मांग की गई है, उसमें मांग की गई है कि जो 40-45 पे शिक्षा मित्र पास हैं उनकी सीटें रोक करके जो है आगे की कार्रवाई की जाए, ऐसा जो है सुप्रीम कोर्ट से डायरेक्शन दिया जाए। ये उन्होंने अपनी अर्जेंसी जो दाखिल की है, डायरेक्शन, उसके लिए डायरेक्शन एप्लीकेशन जो दाखिल की है उसके लिए वो मांग कर रहे हैं। तो उस पर भी संभवतः जो है एक हफ्ते में सुनवाई होगी, देखते हैं वहाँ से क्या निकल के आता है। फिलहाल उनहत्तर हज़ार shikshak bharti पूरी तरीके से प्रोसेस में है, चीज़ें धीरे धीरे चल रही हैं और धीरे धीरे इनमें बदलाव भी आ रहा है। लेकिन यहाँ पे जो सबसे विवादित मुद्दा है उत्तर माला विवाद, उसमें आज दो जगह सुनवाई हुई। पहली जगह इलाहाबाद में सुनवाई हुई, तो इलाहाबाद का जो हाई कोर्ट का आर्डर है उसको भी देखेंगे, उसमें पूरी चीज़ें जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई है उसको भी डिफाइन किया है, काफ़ी चीज़ें डिफाइन की हैं और डेट जो लगा दी वो 6 जुलाई लगा दी है इलाहाबाद में। लेकिन लखनऊ में लगातार जो है सुनवाई हो रही है और लगातार सुनवाई जारी रहेगी। पीएनपी की तरफ से, सरकार की तरफ से कोई भी जवाब बहुत ज़्यादा जो है संतुष्ट नहीं कर पाया, इस वजह से जो है सुनवाई को कंटिन्यू रखा गया है। अगर हम बात करें इलाहाबाद की, तो इलाहाबाद में आप रिट पिटिशन देख देख सकते हैं कितनी रिटें जो हैं इलाहाबाद में ये दाखिल हुई हैं। ये सब जो हैं उत्तर माला को लेकर के हैं और प्रत्येक रिट में कई स्टूडेंट्स हैं। जैसे आप देख सकते हैं इसमें 706 हैं, इसमें 30 लोग हैं, इक्यासी, इलेवन, एट्टी फाइव, नाइन्टी एट, बहुत सारे मतलब इसमें जो है एप्लीकेंट जिन्होंने याचिका दाखिल की है। इस वजह से कोर्ट जो है लगातार जो है सुन रही है। लेकिन इलाहाबाद का जो ऑर्डर आया है उसमें उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि इसकी जो है सुनवाई हम 6 जुलाई को करेंगे। बाकी आप देख सकते हैं कि जो प्रकाश पांड्या सुनवाई कर रहे थे, ऑनरेबल जज प्रकाश पांड्या जो सुनवाई कर रहे थे इलाहाबाद में, उन्होंने जो है पूरी तरीके से पूरा डिफाइन किया है जो ऑर्डर आया था सुप्रीम कोर्ट का, वो पूरा डिफाइन किया है, पूरा उसमें लिखा हुआ है। और फाइनली इन्होंने डेट लगा दी है।
जो इलाहाबाद में सुनवाई हुई है उसमें जो मुख्य चीज़ें हैं इसमें सी एस एन आप देख लीजिए, Bihar staff selection commission and other, इसके, इसका जजमेंट जो है इसमें दर्ज किया गया है इस ऑर्डर में। Uttar Pradesh public service commission through its chairman and another versus Rahul Singh and another, ये चीज़, और Ranvijay Singh, Himachal Pradesh public service commission, ये सारे सी सी एस एन जो है इलाहाबाद में इस पर चर्चा हुई है। और इन्होंने आप देख सकते हैं लिस्ट द मैटर जो है ये 6 जुलाई को लगा दिया है। और यहाँ पर तीन चीज़ें इन्होंने कही हैं कि in my opinion a response by state respondent are necessary before deciding the issue in question of merits. यहाँ पर जो है सीधे तौर पे कह दिया गया है कि जो स्टेट के, जो स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो जो है इस पे अपना ओपिनियन दें। और इन परिस्थितियों में जो है तीन हफ्ते का टाइम दे दिया गया है और उसके बाद जो अभ्यर्थी हैं वो रिजॉइंडर दाखिल कर सकते हैं, उनको भी दो हफ्ते का समय दिया जाएगा। फिलहाल 6 जुलाई इसकी डेट है। अब बात करते हैं लखनऊ खंडपीठ की। दोस्तों, लखनऊ खंडपीठ में जो सुनवाई हुई है उत्तरमाला विवाद को लेकर के, उसमें जो है लगातार सुनवाई हुई, लगभग तीन घंटे की सुनवाई हुई है और उसमें सरकार पूरी तरीके से बचती रही, पीएनपी पूरी तरीके से अपना रुख स्पष्ट करने से बचती रही। और इस पूरी बहस में जो है मैंने कल भी वीडियो में आपको लोगों को बताया था कि पीएनपी ने जो अपनी पुस्तकें लगाई हैं, जिनको उन्होंने साक्ष्य के तौर पे प्रस्तुत किया है, उन्हीं को बार-बार उन्हीं को जो है सरकार की तरफ से आए वकील रट रहे थे। क्योंकि जो एजी साहब आते हैं, जो भी सरकार सरकारी वकील आते हैं, उनको डायरेक्शन लेने की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है। उनको हर एक बहस पे, हर एक comment पे डायरेक्शन लेना होता है, वो भी किससे? शासन से। जब तक उनको डायरेक्शन नहीं मिलेगा तब तक वो कुछ बोलेंगे नहीं, वही बातें घुमा फिरा कर करते रहेंगे। तो पीएनपी की तरफ से यही हुआ। सर जो वकील थे, जो एजी साहब थे, उन्होंने घुमा फिरा करके पीएनपी का ही पक्ष लिया कि ये जो है पुस्तकें बिल्कुल प्रमाणिक हैं और जो है ये जो अभ्यर्थी दावा कर रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं, ये ये सारी चीज़ें। तो जितने भी विवादित प्रश्न थे उन सभी विवादित प्रश्नों पे एक एक करके चर्चा होती रही और जो साक्ष्य अभ्यर्थियों ने प्रस्तुत किए हैं उनको दिखाया गया। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ स्पष्ट रूप से हाईकोर्ट द्वारा स्पष्ट कर दी गई है कि पूरी तरीके से आप शासन से निर्देश लेकर आइए, जो भी आपको दिशा निर्देश चाहिए। और ये जो प्रश्न हैं जिन पे इतना विवाद है, लगभग छः सात प्रश्न हैं जिन पर विवाद है, बहुत ज़्यादा विवाद है, उस पर आप पूरी तरीके से स्पष्टीकरण लेके आइए और लगातार ये सुनवाई चलती रहेगी।
मैंने पहले ही बताया था कि निश्चित रूप से अंक बढ़ेंगे और अंक बढ़ने के साथ जो है मेरिट पे ज़रूर असर असर पड़ेगा। तो निश्चित रूप से हाई कोर्ट का रुख पूरी तरीके से स्पष्ट हो गया है इन प्रश्नों को लेकर। तो जो भी विवादित प्रश्न है, हाई कोर्ट में आज ही डिसीजन इसका आ जाता है, या तो हाई कोर्ट इस बहस पे जो है स्टे दे देती, आगे के लिए बात नहीं आगे बढ़ाती, लेकिन जो एजी साहब थे, जो सरकार की तरफ से आ, सरकार को रिप्रेजेंट कर रहे थे, उन्होंने समय मांगा तो उनको समय थोड़ा सा दे दिया गया है, वरना इस भर्ती प्रक्रिया पर पूरी तरीके से सिंगल बेंच का एक और स्टे ऑर्डर लग जाता, क्योंकि जब तक उत्तरमाला विवाद बना रहेगा तब तक ये उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पूरी तरीके से उलझी रहेगी। तो हाई कोर्ट ने अपना रुख स्पष्ट कर दिया है। यदि आप सोमवार को पूरी तरीके से डायरेक्शन लेकर नहीं आते हैं, आपके जो आप जो एफिडेविट दाखिल करेंगे, जो काउंटर दाखिल करेंगे, उसमें पूरी तरीके से दिशा निर्देश होने चाहिए कि आपके कौन से साक्ष्य हैं, किन साक्ष्यों के आधार पर आप कह सकते हैं कि ये प्रश्न सही है, आपके जो विषय विशेषज्ञ हैं उनकी क्या राय है। इन सभी प्रश्नों पर जो है आप अपना रुख स्पष्ट कीजिए और विशेषज्ञों की राय लेकर आइए पूरी तरीके से कि वो क्या कहते हैं और साक्ष्य के साथ आपको आना है। ये चीज़ें हाईकोर्ट ने पूरी तरीके से स्पष्ट कर दी, क्योंकि अभ्यर्थियों से अभ्यर्थियों द्वारा जो साक्ष्य प्रस्तुत किए गए हैं वो पहले ही प्रस्तुत कर दिए गए हैं, जिनको लेकर के जो है लगातार बहस चल रही थी। पीएनपी के जो वकील थे, जो सरकारी वकील थे, वो उन साक्ष्यों को गलत बता रहे थे, अपने साक्ष्यों को वो सही बता रहे थे। लेकिन उनके भी मैंने कल ही आपको दिखाया था, जो चार प्रश्नों पर उन्होंने व्याख्या करी है, उन्होंने अलग अलग किताबें ली हैं, ना एनसीईआरटी की ली है, ना एस सी की ली है। एक क्वेश्चन पर जो है उन्होंने एन सी ई आर टी एलेवेंथ की पुस्तक ली है। तो अलग अलग पुस्तक वो भी दिखा रहे हैं और अभ्यर्थी भी पूरी तरीके से अलग अलग पुस्तक प्रस्तुत कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखने वाली बात होगी कि जो विषय विशेषज्ञ हैं उनकी जो राय रहेगी सरकार की तरफ से, उस पर हाईकोर्ट क्या निर्णय लेता है, ये देखने वाली बात क्या हो बात होगी। आप क्या सोचते हैं comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। कुछ प्रश्नों को लेकर के जो पीएनपी ने अपने आधार बताए हैं वो पूरी तरीके से निराधार हैं। अभ्यर्थियों ने जो साक्ष्य प्रस्तुत कर किए हैं वो बेसिक शिक्षा परिषद की पुस्तकों से प्रस्तुत किए हैं, एनसीईआरटी की पुस्तकों से प्रस्तुत किए हैं और पूरी तरीके से पीएनपी और सरकार जो है बिल्कुल हटना नहीं चाहती, जो कि बहुत ज़्यादा गलत बात है। अपनी गलती पीएनपी को ज़रूर माननी चाहिए और अभ्यर्थियों को उन प्रश्नों पर नंबर अवश्य दिए जाने चाहिए। फिलहाल हाईकोर्ट का जो डिसीजन रहेगा वो बिल्कुल सटीक रहेगा, क्योंकि हाईकोर्ट में बहुत ज़्यादा लंबी बहस हो चुकी है। हो सकता है कि सोमवार को जब ये सुनवाई शुरू हो तो शनि सोमवार को जब ये सुनवाई शुरू हो तो निश्चित रूप से सोमवार को भी ये बहस थोड़ा सा लंबी चल सकती है। अब देखने वाली बात ये होगी कि जितने भी आठ दस प्रश्न यहाँ पर बन रहे हैं, सरकार उस पर कौन कौन सी प्रमाणिक पुस्तकें लगाती है, किनको आधार बनाती है, क्योंकि अभ्यर्थियों की तरफ से पूरी तरीके से जो है साक्ष्य लगाए जा चुके हैं। हाँ, ये है कि जो भी काउंटर गवर्नमेंट लगाएगी, जो भी विषय विशेषज्ञ प्रश्नों को डिसाइड करेंगे कि प्रश्नों की व्याख्या करेंगे कि कौन सी पुस्तकें उन्होंने लगाई हैं, प्रमाणिक हैं कि नहीं हैं, उसके बिहाफ में जो अभ्यर्थियों से हाँ ये ज़रूर पूछा जाएगा कि इन्होंने जो साक्ष्य प्रस्तुत किए हैं उस पर अभ्यर्थियों का क्या कहना है, उनके वकील का क्या कहना है, उनके साक्ष्य कौन से हैं। तो ये पूरे साक्ष्य देखने के बाद जो है हाईकोर्ट का रुख जो है स्पष्ट होगा पूरी तरीके से। फिलहाल पीएनपी अड़ी हुई है, सरकार के वकील जो है अड़े हुए हैं, वो किसी भी प्रश्नों को लेकर के स्पष्ट व्याख्या नहीं कर पा रहे हैं, ना ही उनके विशेषज्ञ व्याख्या कर पा रहे हैं। और एक बात और, जो आउट ऑफ सिलेबस को लेकर के पीएनपी ने खुद जो है एक नए विवाद को जन्म दिया था, उसमें भी आउट ऑफ सिलेबस के जो है बहुत सारे प्रश्न अभ्यर्थियों ने चैलेंज किए हैं कि ये वास्तव में आउट ऑफ सिलेबस है। फिलहाल जो बॉर्डर लाइन के स्टूडेंट हैं वो निश्चित रूप से निश्चिंत रहें, हाई कोर्ट से उनको जो है ज़रूर राहत मिलने वाली है। दो चीज़ें स्पष्ट हो सकती हैं सोमवार को, या तो सरकार या तो हाई कोर्ट पूरी तरीके से अभ्यर्थियों के पक्ष में आर्डर देगी या इस भर्ती पर अभी प्रक्रिया को तत्काल प्रभाव से रोकेगी जब तक जो है उत्तरमाला विवाद जो है हल नहीं हो जाता। दूसरा विकल्प ये है कि जो भी लोग कोर्ट गए हैं उनको जो है सरकार हाई कोर्ट निर्देश दे सकती है सरकार को कि इनके जो है फॉर्म फिल कराए जाएं उनहत्तर हज़ार shikshak bharti में। तो दो, देखते हैं दोस्तों आगे होता क्या है। जल्द ही मिलेंगे एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.